फिजिस के conception और tricky question के series में एक question मैंने आपको दिया था जो कि इरडो से है और इसका concept बहुत ही जादा important है क्योंकि इस concept को अकर आप समझ लेते हैं तो वो एक बहुत trick में बदल जाता है और उस trick से आप बहुत सारे complex question बहुत आसानी से solve कर सकते हैं इस question के modified format है जो मैंने आप से short में पूछा था पहले उस question को समझ लेते हैं और इसके solution को समझते हैं solution ढंक से समझेगा समझने में शुरुआत में थोड़ा सा complex लग सकता है बढ़नोंत एक बार समझ में आ गया तो रोकेट लग जाएंगे आपके लाइक में तो चलो question देखते हैं question यह था कि एक ब्लोक है जिसका मास है में उसको एक रेंडम सर्फेस पे छोड़ा गया है यह रेंडम सर्फेस रफ है और ब्लोक और सर्फेस के बीच में जो कोफिशन और फ्रिक्शन है उसकी वेल्यू को मियू दिया हुआ है तो पूछा गया कि जब सर्फेस वाले questions होते हैं कि एक inclined plane है जिस पर ठीटा angle है यहां पर friction coefficient दिया हुआ है नीच आने में कितना वर्थ करना पढ़ रहा है friction के guess वह बहुत simple होते है प्रंतु इसका तो slope हर जगा अलग-अलग होगा यहां पर देखिंग अलग ठीटा हैगा यहां पर लगाएगा यहा friction variable friction हो जाएगा और जब कोई force variable होता है तो उसके द्वारा वर्क किया जाना या उसके अगे जो वर्क किया जाता है उसके लिए हमें calculus यूज करनी पड़ती है और इस calculus में फिर हमें थोड़ा सा complication बढ़ जाता है प्रंत यह उतना complex नहीं जितना हम सोचते हैं तो चली देख तो यह तो हो जाएगा हमारा mg sin theta यह हो जाएगा हमारे पास mg cos theta और यह हो जाएगा normal reaction और normal reaction mg cos theta के बराबर हो को तो friction हो जाएगा mu mg cos theta correct तो work done against friction अगर हम देखते हैं work done against friction अगर देखा जाए कि friction के किस कितना work हो रहा है तो that small work उसमें माली जिए थोड़ा सा ही slip और यहाँ पर हलका सा fix रहा मतलब fix constant रहा चेंज नहीं हुआ तो उसमें work कितना हो जाएगा work कितना था force का दार F dot D होता तो यहां पर F dot DL हो जाएगा F कितना है म्यूं एम जी कोस ठीटा मैं ऐसा करता हूं को वापस वही कर लेता हूं तो आपको तोड़ा देखने में दिक्कत नहीं आएगी एक सेकेंड मुझे दीजिए तो वह कितना हो जाएगा म्यूं एम जी कोस ठीटा dot DL और friction force उदार लग रहा है और displacement इदर हो रहा है त तो कोस 180 होगा प्रंत हम वक्ड़न अगेंस निकाल रहे हैं तो कोस 180 की वेली जाएगी माइनस वन और माइनस आके लगेगा मिलाकर वापस प्लस वन हो जाएगा यह वनेगा वर्क दन तो टोटल वर्क दन जो होगा यह को सौरे इसको एफ की जगर पर हम में वर्क दन लिख पहूंज हो जाएगा integration mu mg cos theta DL A to B mu mg constant यह बहारा जाएगा हमारे पास अगर हम देखेंगे तो mu mg तो भारा जाएगा integration मझाएगा A to B DL cos theta and now here is the trick अब trick यह यह wayısıट डियल हो होगा तो DL cos theta सब्सक्राइब. अगर इसको मैं नीचे लियाँ यू करके तो यह लिखाया है वह इस धिर्टन हुजाएगा है कि दुबॉर रोक कर दुबॉर पूढ लेना पमझा एक दोभार पूढ़ो और इस तरी के छोटे छोटे यहां से यहां से पुक्त सारी यहां से दियाए कई इल्गिस großen किता 2007 को एड़ कर देना तो यह डियल को स्टीटा जो है एसे लेकर बी तक आएंगे और सारे डियल को स्टीटा को एड़ करेंगे तो यह सारे डियल को स्टीटा एक का दूसरे गा तीसरे गा चोते गा पांच गा ऐसे करते करते हैं आ जाएंगे तो सारे डियल को स्टीटा का integration यानि summation कितना हो जाएगा L हो जाएगा तो हम इसको हटा कर यहाँ पर क्या लिख सकते हैं L लिख सकते हैं mu mgl तो work done against friction होगा mu mgl और यह trick है कि कोई भी random surface पर अगर कोई भी random surface पर एक पर इसको साफ करके मैं समझा जाता हूँ और फाइनली trick बताता है आपको तो trick याद रखने से मतलब है derivation से कोई जादा फरग नहीं पड़ता तो फाइनल यह होता है कि कोई भी random surface पर कोई भी block अगर slip करके नीचे आता है और horizontal distance travel L करता है friction coefficient mu है तो work done against friction against what रहा हूँ mu mgl होता है this is a trick and using this you can solve many questions quickly practice के लिए मैं आपको इस तरह के question और दूँगा आप अपने नीट और जेई की तियारी को इसी तरीके से बनाई रखी और मैं लेका राता रहूँगा फिजिस के conceptual trick और धांसु question ताकि आप पाए best rank in जेई और नीट लगाता है झांस।